इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरنت से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। नेक सिटो पांच टेबलेट व्यापक रूप से डिप्रेशन और अन्यमान सिक्स्वास्ति स्थितियों जैसे चिंता, पैनिक डिसॉडर और और आपसेसिव कंपल्सिव डिसॉडर आधी के इलाज के लिए निर्धारित है यह एक प्रकार का एंटी डिप्रेसंट है जिसे सेल भूजन के लिया जा सकता है खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यक्ता होगी यह आपके लक्षनों को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक मात्रा के आधार पर आपके डॉक्टर द्वारा तै किया जाएगा डॉक्टर आपको कम खुराक से शुरू कर सकता है और ध प्रियो विड्रॉल लक्षन, एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदी हो सकते हैं. अधिक्तम लाब प्राप्ट करने के लिए इस दवा को नियमे तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें. अगर आपको सोने में परेशानी हो रही है, तो आपका डॉक्टर आपको इसे सुभा लेने की सलाह दे सकता है. आपको बहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं. इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, ठकान, ज्यादा पसीना निकलना, अनिद्र, नींद में कठिनाई, से खुद को नुकसान पहुंचाने वाले विचार विक्सित करते हैं, तो तुरंत अपने डॉक्टर को बता दें. यदि आपको एपिलेपसी, सीजर डिसॉर्डर, या फिड, डाइबिटीज, लिवर, या किड्नी से जुड़ी कोई बीमारी, किसी भी प्रकार की हिर्दै की सम या आप वर्तमान में माओ इन्हीबिटर नामक डिप्रेशन की दवाएं ले रही हैं, तो नेकसितो पांच टैबलेट लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए, ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं, कृप्या अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रही हैं, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटि को क्लिक करें, धन्यवाद